दोस्तों पटना से बाहर होने के कारण आगे भी छूट जाएंगे क्या है आपका बीएड अपेरिंग शात्रों को यहाँ पर सिक्षक बनने के लिए अभी लंबा इंतजार करना पड़ेगा इसी के बारे में यहाँ पर अपडेट जो है वो दी हुई है प्रदेश के बीएड अपेरिंग चात्रों को शिक्षक बनने के लिए भी एक लंबा इंतजार करना पड़ सकता है ऐसे चात्र चात्राएं ना तो इस बार शिक्षक बहाली में भाग ले पाएंगे ना ही अगली वैकेंसी में आविदन कर सकेंगे एस्टेट पास नहीं होने के कारण वो बीपी एसी के 1.70 लाग शिक्षक बरती परिक्षा के लिए पात्र नहीं थे वहीं बीएड अपियरिंग विद्धियार्थियों को आगामी एस्टेट में शामिल होने का मौका नहीं मिला है ध्यान दीजेगा एस्टेट जो आपका अभी कल तेज तारीक लास डेट है तेज तारीक अपराहन तक लास डेट है उसकी तो उनको मौका नहीं मिलेगा पर अगे बी दिया हुआ है कि खक्षा एक से पास के लिए अभी दिया हुआ है कि लिए पर यहां की है कि नहीं है यह बाते बी देखें यहां पर मेंशन की हुई है तो ये थी अपडेट आज की जो है कोई आगर आपका और सवाल यहां से बनता है तो जरूर पूछेगा देखिए यहां पर कुछ और बात है कि उसमें पेपर वन पेपर टू दोनों ही बेट वाले दे रहे थे बट यहां पर स्टीट की बात करें जो कि आपका सेकेंडरी टीचर्स अलिजबिल्टी टेस्ट बिहार का है उसमें जो है वह आवेदन का मौका उन्हें नहीं मिला है बाकी कोई और सवाल है तो आप जरूर में भगाद्यक्ष शिक्षा विभाग ये भी इन्होंने यहां पर बात बताई हुई है कि इस बार वेकेंसे में शामिल नहीं हो सकेंगे क्योंकि वह एलिजबिल्टी ऐसे में नहीं है ठीक है बाकी कोई और सवाल है तो मेंशन करिए शुक्रिया आप सभी का मिलते एक और